हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 15 मई 2024 और The Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज की जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ होंगी वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ। सबसे पहले आ, फ्रंट में दो जो दो न्यूज़ आपको दिखाई दे रही है पॉलिटिकल न्यूज़ होंगी, लेकिन इसके बाद जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है उसके बारे में बात करेंगे। श्रीलंका के अंदर जो तमिल कम्युनिटी है, जो बेसिकली आप कह सकते हैं कि नॉर्थर्न श्रीलंका वाला पार्ट में रहती है, उनको अरेस्ट किया गया। क्यों? क्योंकि 2009 में जो सिविल वॉर हुआ था उसके अंदर एक वॉर मेमोरियल बनाया गया था, जिनमें जो लोगों की डेथ हुई थी उनको वो याद करते हैं और उस कॉन्टेक्स्ट में उन लोगों को अरेस्ट किया गया। वहाँ के जो ऑफिशियल्स हैं उनका ये मानना है कि ये कहीं ना कहीं पब्लिक हेल्थ के लिए या कहीं ना कहीं जो इस तरह का एक इवेंट होल्ड करने का कॉन्टेक्स्ट में जो liberation tiger of Tamil Eelam यानी जो लिट्टे जो ग्रुप था उसको फिर से रिवाइव करने के अटेम्प्ट की तरह इसको देखा जा रहा है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में श्रीलंकन अथॉरिटीज़ ने कई सारे लोगों को अरेस्ट किया, राइट। लेफ्ट हैंड साइड में एक फोटोग्राफ आपको देखने को मिल रहा है। ये फोटोग्राफ है केरला का और इस, इसके अंदर आपको ये जो दिखाई दे रहा है ये कोयर है। कोयर का मतलब ये होता है जैसे आपने नारियल का जो छिलका उतारते हैं हम लोग, उसके थ्रू ये बनाया गया है और ये किसी नदी या किसी छोटे-छोटे कैनाल के साइड में लगाया गया है ताकि सोइल इरोजन को कंट्रोल कर पाए। तो इस तरह का एफर्ट्स इन्होंने किया है जो कि एक यूनिक है और अपने लेवल पर इन्होंने ये एफर्ट किया है। इसके बाद एक फॉर्मर इंडियन आर्मी ऑफिसर जो इस टाइम पे काम कर रहे थे यूनाइटेड नेशन के एक इंस्टीट्यूशन के साथ, उनको एक तरीके से उनकी हत्या कर दी गई। रफा के अंदर उनके ऊपर अटैक किया। Former army officer colonel Vaibhav Anil Kale इनका नाम है। ये काम कर रहे थे United Nation Department of Safety and Security, जिनको आ, के ऊपर अटैक हुआ और उनके व्हीकल व्हीकल एक तरीके से स्टक कर गया था। उसके बाद उनको हॉस्पिटल के अंदर लेके गया लेके गया गया, बाद में उनकी डेथ होगी। इसके अलावा ये कंटिन्यू वहाँ पर काम कर रहे थे इसराइल हमास कन्फ्लिक्ट में 7 अक्टूबर 2023 से लेकर अब तक। और आ, कुछ ही दिन पहले इन्होंने अपनी सर्विस से एक तरीके से प्री मैच्योर रिटायरमेंट भी ली थी और फिर कुछ कंपनीज में काम किया, फिर यूएन के साथ काम किया। यूनाइटेड नेशन ने कंडेम किया कि इस तरह की चीज़ों को डेफिनेटली एक्सेप्ट नहीं किया जा सकता और एक प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। इवन यहाँ पर सबसे यूनिक चीज़ ये है कि कोई यूनाइटेड नेशन के जितने भी व्हीकल्स होते हैं उन पर मार्किंग होती है कि ये पर्टिकुलर व्हीकल यूनाइटेड नेशंस का है और जो ह्यूमैनिटेरियंस के लिए काम करते हैं।
तो उस कॉन्टेक्स्ट में अटैक होना, ऑफिशियल्स की हत्या कर देना, इस चीज़ को लेकर डेफिनेटली एक इन्वेस्टिगेशन होगी और आ, किस तरीके से किन्होंने अटैक किया, क्यों अटैक किया, उन सबको लेकर एक तरीके से इन्फॉर्मेशन जो है वो गैदर की जाएगी। अब तक अगर आप रफ़ा, ये जो प्लेस हम बार बार डिस्कस कर रहे हैं, रफ़ा वाला प्लेस है क्या, अगर आप गजा स्ट्रिप को देखेंगे मैप के अंदर, वहाँ पर इजिप्ट और गजा स्ट्रिप में जो एंट्री करते हैं, रफ़ा बॉर्डर भी इसको बोला जाता है, बड़ी संख्या में एक तरीके से लोग यहाँ पर जमा रहते हैं, कोई क्रॉसिंग करने के लिए, कोई अलग अलग वजह से। इसके बाद अभी हमने थोड़े दिन पहले कल ही पढ़ा था कि भारत और ईरान के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ है चाबहार पोर्ट को लेकर, और चाबहार पोर्ट को लेकर आ, क्या इस पर सैंक्शन यूनाइटेड स्टेट लगा सकता है? देखो बात यह है कि ईरान के ऊपर यूनाइटेड स्टेट ने सैंक्शन लगा रखे हैं और इसीलिए एक एग्रीमेंट आपने कई बार सुना होगा, ईरान न्यूक्लियर एग्रीमेंट या पी फाइव प्लस वन का जो एग्रीमेंट है, पांच परमानेंट मेंबर प्लस जर्मनी और ईरान का जो एग्रीमेंट था, उसमें एग्रीमेंट में ये था कि यूनाइटेड स्टेट अपने सैंक्शंस हटाएगा और ईरान अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को या न्यूक्लियर एनरिचमेंट का जो लेवल है उसको रिड्यूस करेगा। लेकिन ये डील सक्सेस नहीं हुई थी। आपको याद होगा जब डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट बने थे तो उन्होंने कई सारी डील्स को, एग्रीमेंट को विड्रॉ कर लिया था, उनमें से एक थी ईरान न्यूक्लियर डील भी। और इसी कॉन्टेक्स्ट में आ, अभी क्योंकि ईरान के साथ कोई भी कंट्री अगर ट्रेड करती है तो यूएस सैंक्शन लगा सकता है, तो यूनाइटेड स्टेट ने कहा कि न्यू चाबहार पैक्ट जो है ये एग्जाम्प्टेड नहीं है, इसके ऊपर भी सैंक्शन लग सकता है। भारत और ईरान के बीच में एक एग्रीमेंट हुआ कि हम 10 साल तक, अगले 10 साल तक चाबहार पोर्ट को डेवलप करेंगे और यूनाइटेड स्टेट डिपार्टमेंट ने कहा कि ये सैंक्शन के दायरे में आएगा। दो हज़ार अठारह में जब हमारा एक प्रोजेक्ट था तो उसको कहीं ना कहीं सैंक्शन से रिवाइव कर लिया गया था, बचा लिया गया था। उसके पीछे रीज़न भी हम डिस्कस करेंगे। ये जो प्रोजेक्ट है ये 120 मिलियन डॉलर का एक इन्वेस्टमेंट होगा, इसके अलावा 250 मिलियन डॉलर की एक क्रेडिट विंडो क्रिएट की जाएगी और सैंक्शन लगेंगे नहीं लगेंगे तो खैर आने वाले टाइम में पता चलेगा। लेकिन इन्होंने क्लियर किया यूएस ने कि ये सैंक्शन के दायरे से बाहर नहीं है और ये अवेयर है कि इंडिया और ईरान ने कोई चाबहार पोर्ट पर एग्रीमेंट किया है। यूनाइटेड स्टेट की अगर हम बात करते हैं, यूएस के सैंक्शन ईरान पर कंटिन्यू रहेंगे और कोई भी कंट्री, हर एक कंट्री को समझना चाहिए कि पोटेंशियल रिस्क क्रिएट कर रहे हैं। अगर आप 2018 के बारे में बात करते हैं, 2018 में जो यूएस ने सैंक्शन को विड्रॉ किया था उस टाइम पे प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, ठीक है। उन्होंने कहा था कि ये आ, वो जो विक्ट्री थी उसको इंडिया यूएस डिप्लोमेटिक विक्ट्री की तरह देखा गया और इसमें कहीं ना कहीं डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो अफगानिस्तान की थी उसको सपोर्ट करने के बारे में भी बातचीत थी। यूनाइटेड स्टेट जो है सैंक्शन को दो तीन वजह से विड्रॉ कर सकता है या एग्जाम्पशन दे सकता है। एक तो ह्यूमैनिटेरियन एड हो ईरानियन लोगों के लिए, दूसरा अफगानिस्तान को आप असिस्टेंट प्रोवाइड करें, और तीसरा क्या भाई प्रेसिडेंट खुद ही कह दे कि भाई हम इनको सपोर्ट करना चाहते हैं, तो उस कॉन्टेक्स्ट में सैंक्शन से थोड़ा रिलैक्सेशन मिल सकता है। एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर साहब ने कहा अभी कोई कमेंट नहीं किया इसके बारे में, अभी इसके बारे में कोई कमेंट नहीं है, और मे बी सैंक्शन ना भी लगाएं ये भी पॉसिबल हो सकता है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट के अंदर भी इलेक्शन चल रहे हैं और इलेक्शन प्रोसेस में जनरली हम ये देखते हैं कोई बड़े डिसीजंस नहीं लिए जाते जब प्रोसेस होता है, क्योंकि वो इम्पेक्ट कर सकते हैं इलेक्शंस की स्टेटस को लेकर, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ और इम्पोर्टेंट न्यूज़ की, उसमें से एक है निसार सैटेलाइट के बारे में। एक इंटरव्यू दिया गया है हमारे जो इसरो चीफ है एस सोमनाथ साहब, इनका एक इंटरव्यू है और इस इंटरव्यू में निसार सैटेलाइट के बारे में उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई है। निसार यानी नासा और इसरो का सिंथेटिक एपर्चूर एपर्चूर रडार या निसार मिशन आप कह सकते हैं कि नासा और इसरो का जॉइंट वेंचर है ये। ये मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है, हालांकि ये मिशन लॉन्च नहीं हुआ है लेकिन उस पर काम चल रहा है। तो ये किन के बारे में, किन एरिया में काम करेगा? निसार सैटेलाइट जो है मॉनिटर करेगा टेक्टोनिक मूवमेंट को, जो हमारे यहाँ एक तरीके से अर्थक्वेक या जितनी भी जो गतिविधियाँ होती है अर्थ के अंदर, उसको कहीं ना कहीं मॉनिटर करने का काम करेगा। अगर आप टेक्टोनिक मूवमेंट को एक तरीके से कह सकते हैं मॉनिटर कर पाते हैं तो हम बड़ी संख्या में लोगों की लाइफ को सेव कर सकते हैं, क्योंकि अर्थक्वेक एक ऐसी चीज़ है जिसमें सेफ होने की पॉसिबिलिटी थोड़ी कम हो जाती है। तो यहाँ पर ये बताया गया कि निसार का सबसे मेन फोकस होगा एक्यूरेसी को बढ़ाना। सैटेलाइट जो है इसी साल के एंड में लॉन्च किया जाएगा और जिसके थ्रू हर मंथ दो बार फुल अर्थ मैप जो है वो कवर करेगा। ये वाटर बॉडीज़ को मेजर करेगा, वेजिटेशंस कितना है, स्नो कवर कितना है, एग्रीकल्चर चेंजेस क्या हो रहे हैं, डेजर्टिफिकेशंस क्या हो रहे हैं, क्लाइमेट रिलेटेड इश्यूज़ क्या है, उन सबको ये मेजरमेंट करेगा। और एजेंसी अभी कंटिन्यू काम कर रही है गगनयान फोर पर, स्पेस डॉकिंग मिशन पर। तो ये इंटरव्यू दिया गया है हमारे इसरो चीफ का। ये इंटरव्यू आपको समय लगे तो ज़रूर पढ़िए, समय ना लगे तब भी आप इसके बारे में देख सकते हैं। मैं रिपीट कर रहा हूँ, जो अगला इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट होने वाला है या जब ये लॉन्च किया जाएगा तब इसके बारे में डिटेल और ज़्यादा हमें देखने को मिलेगी, हम उसको कवर करेंगे, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट कुछ पेजेस जो है वो कुछ बेसिक बेसिक सी न्यूज़ और उसके साथ पॉलिटिकल न्यूज़ भी अटैच आपको देखने को मिलेगी। अलग-अलग राजनीतिक दलों के अपने अपने ओपिनियंस हैं, वो एक तरीके से इलेक्शन प्रोसेस के अंदर है। इसके अलावा पेज नंबर छः पे यूनाइटेड स्टेट के लॉ मेकर्स ने ये कहा कि हम लोग एक इंट्रोड्यूस करने वाले लेजिस्लेशन को जो इंडियन ओशियन को लेकर हमारी स्ट्रेटजीज को फॉर्मलाइज करेगा। क्या स्ट्रेटजी बनाने वाले हैं उसके बारे में हम थोड़ा सा ब्रीफ में देख लेते हैं क्या इनका प्लान चल रहा है। आ, कमीशन ने नवंबर 2022 में एक रिपोर्ट बनाई थी कि भाई इंडियन ओशन रीजन में हमारी एक स्ट्रेटजी होगी जिसके अंदर हम इकोनॉमिक इंटरेस्ट, यूएस के इकोनॉमिक इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए स्ट्रेटजी बनाएंगे, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को डिफेंड करेंगे, रीजनल पार्टनर और आ, के साथ या उनके साथ कोऑपरेशन बढ़ाएंगे जिनमें जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, यूके और फ्रांस है, ये मेन कंट्रीज होंगी। और इसके अंदर ये बताया गया कि अगर आप ओशन, पैसिफिक ओशन के बारे में बात करते हैं तो उनकी प्रायोरिटाइजेशंस है इंडियन ओशन रीजन भी, केवल पैसिफिक रीजन नहीं है क्योंकि वहाँ पर तो डेफिनेटली यूएस का फोकस है ही। थ्री की डिपार्टमेंट्स हैं, स्टेट, डिफेंस और United Nation International Agency for International Development, ये इनका एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करेगा। और आने वाले टाइम में एक तरीके से नेविगेशन की फ्रीडम, ये सारी चीज़ तो होगी, इंटरनेशनल शिपिंग लेन को प्रोटेक्ट करना। इनके अलावा अगर हम बात करें आ, कैसे कोऑपरेशन बढ़ावा दिया जा सकता है क्वाड कंट्रीज़ के बीच में, जिसमें यूएस, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया और जापान, इन सब पर यूनाइटेड स्टेट फोकस करेगा और जॉइंटली एक तरीके से अपने पार्टनर कंट्रीज़ के साथ मिलकर आ, जितने भी कंसर्न, चाहे वो एनवायरमेंटल डिजास्टर्स ही क्यों ना हो या जो नेविगेशन को, फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को जो चैलेंज करने की कोशिश की जाती है उसको काउंटर करने के लिए जो एफर्ट्स है उसमें भी यूनाइटेड स्टेट हेल्प करने वाला है। इसके अलावा सोलर स्टॉर्म की अगर हम बात करते हैं, सोलर स्टॉर्म अभी दस मई को हमने देखने को मिला और उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड था। सोलर स्टॉर्म्स क्या है, ये रेयर अकरिंग है बेसिकली, कुछ डिकेड्स में, कुछ डिकेड्स में होता रहता है। जैसे लास्ट में 2003 में हुआ था जब बड़ी संख्या में ये क्लोज आ जाता है सोलर के या सोलर साइकिल के बिल्कुल क्लोज होता है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में इस तरह की एक फोटोग्राफ आपको देखने को मिलती है। जनरली हाई अल्टीट्यूड पर नजर आता है। साइंटिस्ट मॉनिटर कर रहे हैं सन स्पॉट को, जिसको A R three six six four बोला जा रहा है, जिसको मई सेवन में एक तरीके से कह सकते हैं ये और ज़्यादा वाइड होगा और अपनी मैग्नेटिक एनर्जी को ये रिलीज़ करेगा। टेन मई को ये देखने को मिला कि इसने मास इजेक्शंस की अर्थ में 1859 से स्ट्रॉन्ग सोलर फ्लेयर को ऑब्जर्व किया जा रहा है, जिसमें सुपर जियोमैग्नेटिक स्टॉर्म हो सकता है। इसका इम्पैक्ट ये हो सकता है कि इसकी वजह से टेलीग्राफ वायर जो है वो आग लग सकती है और पावर सप्लाई बिना पावर के हमें सप्लाई करनी पड़ सकती है, तो ये इसके नेगेटिवली इम्पैक्ट हो सकते हैं, राइट। ये ब्रीफ में हमने इसके बारे में देखा।
एडिटोरियल की जहाँ तक बात है तो दो चीज़ें मैं आपको बता दूँ। एडिटोरियल अभी हम डिस्कस करने आ, कर नहीं कर सकते, उसके पीछे दो वजह। एक तो टाइमिंग का इशू है, दूसरा प्री हमारा बहुत क्लोज है, तो जैसे ही प्री हो जाएगा 16 जून के बाद हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो अगले कुछ दिन हम केवल न्यूज़ सेक्शन पर ही डिस्कस करेंगे और इसमें मैपिंग और जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें वो भी हम इंक्लूड करेंगे, ठीक है। तो उसको लेकर बिल्कुल भी आपको डाउट नहीं है। और जो एडिटोरियल बेसिकली आ रहे हैं वो एडिटोरियल न्यूज़ को हम बेटर करेंगे। तो एडिटोरियल आप अगर मान लेते कोई 2025, 26, 27 में प्लान कर रहा है तो वो सेल्फ स्टडी से भी फ़िलहाल के लिए कंटिन्यू कर सकता है। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ छोटी छोटी न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी। फॉर एग्जांपल देश में होलसेल प्राइस इंडेक्स को लेकर एक डेटा आया कि अप्रैल महीने में होलसेल प्राइस इंडेक्स जो है वो आ, उसमें इंक्रीमेंट हुआ। छोटी छोटी चीज़ें जैसे फूड आर्टिकल्स है उनके प्राइस बढ़े, पोटैटो ऑनियंस इनके प्राइस बढ़े, वेजिटेबल्स इन्फ्लेशन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली। आ, हमने देखा कि पैडी प्राइसेस, धान की कीमतें भी कहीं ना कहीं बढ़ी, तो प्राइसेस में इंक्रीमेंट हुआ है, उसको लेकर एक एनालिसिस है होलसेल प्राइस इंडेक्स। आप लोगों के लिए ये ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, जितने भी ये डेटा रिलीज़ होते हैं जैसे आईआईपी हो गया, इंडेक्स ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन हो गया, होलसेल प्राइस इंडेक्स हो गया, जीडीपी का डेटा हो गया, है ना, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हो गया, ये रिलीज़ कौन करता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये आपके लिए एक ही क्वेश्चन है कि आपको index of industrial production, wholesale price index, consumer price index और जीडीपी, इनका डेटा रिलीज़ कौन करता है और इनके रिलीज रिलीज़ करने में बेस ईयर अभी भी कौन सा यूज़ हो रहा है, क्या ये 2011-12 है, क्या 2016-17 है या 2021-22 है, तो ये आपके लिए क्वेश्चन है। इसके बाद अगर हम बात करें कुछ छोटी छोटी न्यूज़, जैसे श्रीलंका कैबिनेट ने अप्रूव किया कि आईएमएफ के जो टारगेट उनको दिए गए थे वो पूरे करने के लिए उन्होंने कुछ इकोनॉमिक लॉज के अंदर चेंजेस करने के बारे में अप्रूवल दिया है। ये लॉज क्या है कि भाई एक तो डेट कम करना, जीडीपी के कंपेयर में जीडीपी रेशियो में डेट का जो रेशियो है वो कम करना है, और जो इनको बेल आउट पैकेज प्रोवाइड किया गया था, आईएमएफ का जो लोन आता है ना वो कभी भी नॉन कंडीशनल नहीं होता, कंडीशनल लोन ही आईएमएफ देता है, तो उस कंडीशंस को फुल फुलफिल करना होगा। जैसे उन्नीस सौ इक्यानवे में हमने जो लोन लिया ना उसमें भी कंडीशंस होती थी और उसके बाद हमने कई सारी कंडीशंस को कंप्लीट किया, ठीक है। इसके बाद अगर आप दुनिया में बात करते हैं क्या इस तरह की चीज़ें हो रही है, जो घटनाएं की अगर हम बात करते हैं, रिसेंट टाइम में पाकिस्तान के द्वारा जो इलीगली ऑक्यूपाइड एरिया है, जो पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड कश्मीर का पार्ट है, वो काफ़ी प्रोटेस्ट फेस करा, वहाँ पर लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, प्राइस तेज़ी से बढ़े हैं और जिसकी वजह से कई सारे लोगों की डेथ भी हुई है। बड़ी संख्या में लोग एक तरीके से वहाँ पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ये अगेन जो फ्रंट पेज पे हमने पढ़ी थी, श्रीलंका के जो तमिल हैं वो फेस कर रहे हैं कि सिविल वॉर में जो लोग मारे गए थे उनको याद करने गए थे, लेकिन उनको अरेस्ट किया गया, राइट। तो इस तरह की न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी, छोटी-छोटी लेकिन इम्पोर्टेंट न्यूज़ के साथ ये एक तरीके से आपको देखने को मिलेगा। तो आज के The Hindu में हमने जो ब्रीफ इम्पोर्टेंट और जो एग्ज़ाम ओरिएंटेड न्यूज़ थी उनके बारे में पढ़ा। हो सकता है कि अगले कुछ दिन वीडियो में आपको 20-22 मिनट तक ही कंक्लूड हो जाए, थोड़ा सा बिजी शेड्यूल है इलेक्शन ड्यूटीज़ की वजह से, तो हो सकता है कि भाई 25 को जब हमारे यहाँ इलेक्शन होंगे तो चौबीस पच्चीस को शायद वीडियो भी ना आने पाए, लेकिन जब भी जैसे भी समय मिलेगा डेफिनेटली हम लोग इसके बारे में डिस्कस करेंगे और कोशिश रहेगा कि कंटिन्यू हम लोग बना पाएँ। हो सकता है एक दो दिन बिजी होने की वजह से ना आ पाए, बाकी सभी दिन कंटिन्यू आएगा। तो फिलहाल The Hindu न्यूज़ एनालिसिस में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।